श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, जीव पर तीन तरह के पर्दे हैं। आदरणीय सज्जन वृंद तथा आदरणीय माताओं एवं भक्तिमती बहनों, साधु संत लोग ईश्वर प्राप्ति के लिए बतलाते हैं। उस ईश्वर की प्राप्ति अपने अंदर होगी, बाहर में नहीं होगी। कतिपय लोगों की धारणा है कि ईश्वर के पास जाने के अनेक मार्ग हैं। जैसे पटना जाने के लिए चारों तरफ से रास्ते हैं, वैसे ही परमात्मा के पास जाने के लिए भी विभिन्न मार्ग हैं, किंतु यह भ्रामक धारणा है। परमात्मा प्राप्ति का एक ही मार्ग है और वह अपने अंदर का मार्ग है। किसी फकीर ने बड़ा ही अच्छा कहा है, बेहोश ये इंसान से यह ख्याल जुदा है, जाहिर में है मोहम्मद बातिन में खुदा है। बातिन का अर्थ होता है भीतर। परमात्मा या खुदा की प्राप्ति अपने अंदर होगी। अभी आप लोगों ने संत कबीर साहब की वाणी सुनी, ये भी इसी बात का प्रतिपादन करते हैं। संत कबीर साहब कहते हैं, घूंघट के पट खोल रे तो को पीवे मिलेंगे। घूंघट घट घूंघट पट को, आवरण को हटाओ, तुमको परमात्मा मिल जाएंगे। इस्लाम धर्मावलंबी महिलाएं भी पर्दा रखती हैं, उसको बुर्का कहते हैं। संत पलटू साहब ने कहा है, साहिब साहिब क्या करे, साहिब तेरे पास, साहिब तेरे पास, याद करूँ होवे हाजिर, अंदर धसी के देखूँ मिलेगा साहिब नादिर। मान मनी हो फना नूर तब नजर में आवे, बुरका डारे टारी खुदा बाखुद दिखरावे। रूह करे मेराज कुफर का खोली कुलावा, तीसो रोजा रहे अंदर में सात रिकावा। लाम कान में रब को पावे पलटू दास, साहिब साहिब क्या करे साहिब तेरे पास। पलटू साहब कहते हैं कि साहब की खोज तुम कहाँ करने जा रहे हो। साहब यानी परमात्मा तुम्हारे पास हैं, वे तुम्हारे इतने निकट हैं कि उनसे निकट और कोई नहीं है। है नेरे सूझत नहीं ल्यानत ऐसो जिंद, तुलसी या संसार को भयो मोतिया बिंद। गोस्वामी तुलसीदास जी।
जैसे किसी को आंख में मोतियाबिंद की बीमारी हो जाती है तो नज़दीक में रखी हुई चीज़ भी उसको नहीं दिखती है, उसी तरह परम प्रभु परमात्मा इतने निकट हैं कि उनसे कुछ और हो नहीं सकता, फिर भी हम उनको नहीं देख रहे हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि सारे संसार के लोगों को मोतियाबिंद की बीमारी हो गई है। जब किसी को मोतियाबिंद की बीमारी हो जाती है तो उसको डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर आंख पर के आवरण को ऑपरेशन करके हटा दे, देते हैं, फिर उसे सूझने लग जाता है। संत कबीर साहब कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर से उसी तरह का पर्दा पड़ा हुआ है, संत सदगुरु के पास जाओ, वे पर्दा हटा देंगे, फिर प्रभु दर्शन होंगे। घूंघट के पट खोल रे तो को पीव मिलेंगे। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कहते हैं, माया वश मति मंद अभागी, हृदय जब निका बहु विधि लागी, ते सठ हठ वश संशय करही, निज अज्ञान राम पर धरही, काम क्रोध मद लोभ रत गृहाशक्त दुख रोप, ते किमि जानहि रघुपति ही मूढ़ परे तमकूप। संत कबीर साहब ने जिसको घूंघट कहा, संत पलटू साहब ने उसी को बुरका कहा और गोस्वामी तुलसीदास जी ने यवनिका की संज्ञा दी। यवनिका कहिए, बुरका कहिए, घूंघट कहिए या पर्दा कहिए, सब एक ही चीज़ है, इसी को हटाना है। गोस्वामी जी कहते हैं बहुविधि लागी, यह पर्दा एक ही नहीं है, बहुविधि बहुत तरह के हैं। वे किस तरह के हैं, हम अपने गुरुदेव की वाणी में पढ़ पढ़ते हैं। घटतम प्रकाश व शब्द पट त्रय जीव पर हैं छा रहे। तीन तरह के पर्दे हैं, तम, प्रकाश और शब्द। इन तीनों पर्दों को यदि हम हटा सकें तो प्रभु के दर्शन हो जाएंगे। कबीर साहब के वचन में आया है, सब घट मेरा साइयां सूनी सेज न कोई, बलिहारी वा घट की जा घट प्रगट होए। प्रभु सबके अंदर विराजमान हैं, जो अपने अंदर प्रवेश करेंगे वे ही प्रभु के दर्शन कर पाएंगे। इसलिए हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए, इस संबंध में वे कहते हैं, कटुक वचन मत बोल रे।
कटु वचन मत बोलो, तब कैसा बोलो? शास्त्र सम्मति है, सत्यम बुढ़ियात प्रियं बुढ़ियात न बुढ़ियात सत्यम अप्रियम। अर्थात सत्य बोलो, प्रिय बोलो, ऐसा सत्य न बोलो जो अप्रिय हो। भगवान बुद्ध ने कहा, मधुर वचन बोलो, सत्य बोलो, कटु वचन नहीं बोलो। कटु वचन बोलने से उसका कटु उत्तर मिलेगा, जिससे तुमको दुख होगा। भगवान महावीर ने कहा, तुम अपने लिए दूसरों से जिस प्रकार की अपेक्षा रखते हो, उसी तरह दूसरों के लिए तुमको सोचना चाहिए। तुम सुख की इच्छा रखते हो, इसलिए दूसरों को भी सुख पहुंचाओ। दूसरों से तुम मधुर वचन सुनना चाहते हो तो तुम दूसरों से मधुर वचन बोलो। दूसरों का कटु व्यवहार तुमको अच्छा नहीं लगता तो तुम दूसरों से कटु व्यवहार मत करो। इसी से मिलती जुलती बातें हम महर्षि मेँहीँ पदावली में पाते हैं। सत्य सुहाता वचन कहिए। पुनः संत कबीर साहब कहते हैं, धन यौवन का गर्व न कीजे, झूठा पंचरंग चोल रे। यह शरीर नाशवान है, धन और जवानी का घमंड मत करो, ये सब अस्थिर रहने वाले नहीं हैं। कोई न अस्थिर सबहिं बटोही, सत्य शांति एक अस्थिर वो ही। परम प्रभु परमात्मा के अतिरिक्त दुनिया की सारी चीजें अस्थिर हैं। अस्थिर से प्रेम करोगे तो उसके वियोग में तुमको दुख होगा, और जो अस्थिर तत्व है उससे प्रेम करोगे तो कभी वियोग नहीं होगा, अस्थिर सुख मिलेगा। वह अस्थिर तत्व क्या है? परम प्रभु परमात्मा। वे कभी बिछोड़ने वाले नहीं हैं। संत कबीर साहब कहते हैं, न पल बिछड़े पिया हमसे, न हम बिछड़े प्यारे से, उन्हीं से नेह लागी है हमन को बेकरारी क्या। जो बिछड़े हैं प्यारे से, भटकते दर ब दर फिरते, हमारा यार है हम में, हमन को इंतजार इंतजारी क्या। परम भक्तिन मीराबाई ने कहा था, जाके पिए परदेश बसत है, लिख लिख भेजे पाती, मेरे पिए मेरे हिये बसत है, न कहूँ आती न जाती, मैं तो गिरधर के संग राती। वह प्रभु हमारे अंदर है, इसीलिए निज तन में खोज सज्जन, बाहर न खोजना, अपने ही घट में हरि है, अपने में खोजना। उस प्रभु को किस तरह खोजो? उपाय है, दो नयन नजर जोड़ के एक नोक बना के, अंतर में देख सुन सुन अंतर में खोजना। बाहर की चीज को खोजने के लिए हम आंखें खोल कर खोजते हैं, जो चीज हमारे भीतर है उसके लिए क्या करना होगा? क्रिया उलटनी होगी, अर्थात आंखें बंद कर खोजना होगा। दूसरी बात यह है कि बाहर की चीज को पसरी हुई निगाह से देखते हैं, भीतर की चीज को देखने के लिए सिमटी निगाह से देखना होगा। वह सिमटी निगाह कैसी होनी चाहिए? तो कहा एक नोक बना के, अर्थात दृष्टि की दोनों धारों को मिलाकर एक बनाकर इससे पूर्ण सिमटा होगा, उधर गति होगी, आवरण भेदन होगा, फलतः तम मंडल को पार कर जाएंगे। जिज्ञासा हो सकती है, दृष्टि को कितनी दूर तक ले जाएं, कहाँ मिलाएं? तो इसके उत्तर में वे कहते हैं, तिल द्वार तक के सीधे सूरत को खींच ला। हाथरस में एक संत हुए तुलसी साहब, उन्होंने कहा, तिल परिमाने लगे कपाटा, मकर तार जह जीव का बाटा, इतना भेद जाने जो कोई, तुलसीदास साध है सोई। वह कपाट तिल परिमाण के समान है, अर्थात बहुत छोटा है। संत जन कहते हैं वहाँ अपनी दृष्टि को स्थिर करोगे तो एक बिंदुता के साथ नादानुभूति होगी। संत पलटू साहब कहते हैं, बिंदु में तह नाद बोले, रैन दिवस सुहावनंग, अर्थात दिन रात सुहावना लगने वाला बिंदु और नाद मिलता है। तत्पश्चात इसके आगे का मार्गदर्शन देते हैं। अनहद धुनों को सुन सुन चढ़ चढ़ के खोजना, बजती है पांच नौबतें, सुन एक एक को प्रति एक पे चढ़ जाए के निज नाह खोजना। पंचम बजय धुर घर से जहाँ आप विराजें, गुरु की कृपा से मैं ही तह पहुँची खोजना। प्रकाश में जाओगे तो वहाँ अनहद शब्द मिलता है। बहुत तरह के शब्द होते हैं, उन बहुत तरह के शब्दों में से एक सार शब्द को पकड़ना है। अनहद ध्वनि की साधना करते करते प्रकाश मंडल को पार कर जाते हैं। प्रकाश का आवरण हटने के बाद शब्दावरण रह जाता है। पहले तो अनहद शब्द होते हैं और अनहद शब्द को पार करने के बाद अनाहत शब्द मिलता है।
वह केवल एक ही एक है। उस नाद को भी जो कोई पार कर जाते हैं, तब परम प्रभु परमात्मा से मिलन होता है, उनका स्पर्शन होता है, उनसे एकता होती है। इसलिए हमारे गुरु महाराज कहते हैं, कर दृष्टि अरुध्वनि योग साधन ये हटाना चाहिए। अपने अंदर के इन त्रय आवरणों को दृष्टि योग और नादानुसंधान करके हटाना चाहिए। जब ये तीनों माइक आवरण हट जाएंगे तो क्या होगा? इनके हटे माया हटेगी, प्रभु से होगी एकता, फिर द्वैतता नहीं कुछ रहेगी, असमनन दृढ़ चाहिए। जीव पीव मिलकर एक होगा, फिर द्वैतता द्वैत भाव मिट जाएगा। जिस तरह नदी जब समुद्र में जाकर मिल जाती है, तब फिर वह नदी नदी नहीं रह जाती, समुद्र ही हो जाती है। उसी तरह से जो जीव परमात्मा से मिलकर एक हो जाता है तो फिर वह जीव नहीं रह जाता, पीव हो जाता है। सोई जानई जेहि देहु जनाई, जानत तुम्हि तुम्हि होई जाई। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज। दैहिक, दैविक और भौतिक इन त्रितापों से जो मानव संतप्त होता रहता है, सदा के लिए मुक्त हो जाएगा। इसके लिए घर बार, कारबार, परिवार छोड़ने की जरूरत नहीं है। इन सब को देखते हुए भगवत भजन भी करें। जैसे घड़ा में जल की एक एक बूंद गिरते गिरते वह जल से पूर्ण हो जाता है, वैसे ही प्रतिदिन थोड़ा थोड़ा भजन करते करते एक दिन पूर्ण होंगे, परमात्मा की प्राप्ति होगी, परम कल्याण होगा। मेरे प्रिय श्री बंगाली बाबू ने संत मत सत्संग सदन का निर्माण कर बहुत बड़ा पुण्य का काम किया है। इसके लिए इनको मैं धन्यवाद देता हूँ। परम पूज्य गुरुदेव इनकी शुभ उन्नतियाँ दें। इस सदन से बहुजन हिताय का काम होगा। अध्यात्म प्रेमी मुमुक्षुगण यहाँ आकर सत्संग भजन करेंगे तथा अपने मानव जीवन को सफल बनाएंगे। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन दिनांक 25/9/1999 ईस्वी को पटना बंगाली बाबू डीएसपी साहब के निवास स्थान पर आयोजित सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।